बिहार शिक्षक भर्ती जिसकी एप्लीकेशन फॉर्म की प्रक्रिया नवंबर से शुरू होने वाली है, थर्ड ऑफ नवंबर, और एग्जाम कमेंस होने वाला है सेवेंथ ऑफ दिसंबर से। क्या दिसंबर वाले अटेम्प्ट में सीटेट अपीयरिंग मान्य होंगे? इसका जवाब आज हम इस वीडियो में समझेंगे। और ये भी बात है क्योंकि अगस्त में सीटेट अपीयरिंग मान्य थे तो क्या इसमें भी मान्य होंगे? तो मैं आपको सबसे पहले तो सीधा सीधा जवाब दे देती हूँ, नाइन्टी परसेंट इसका आंसर है ना, बिल्कुल नो। ठीक है, क्यों है अब मैं आपको जो डेटा है वो बता देती हूँ। यहाँ पे अब हम कंपैरिजन ड्रॉ करेंगे, बीपीएससी जो अगस्त में हुआ था वर्सेस जो दिसंबर में होने वाला है, क्या फ़र्क है। सबसे पहली बात तो ये कि अगर हम पद की बात करें तो अगस्त में पद आए थे एक लाख सत्तर हज़ार, दिसंबर में हमारे पास पद है एक लाख बीस हज़ार। किस बेसिस पे? सबसे पहली बात तो अड़तालीस हज़ार सीट जो है हमारी खाली रह गई। बिहार एस्टेट जो बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का एग्जामिनेशन होता है, जो क्वालिफिकेशन एग्जाम होता है, इस एग्जाम में जो लास्ट हुआ था बिहार एस्टेट वो 2019 में हुआ था। तो इसमें ना बहुत सारे एप्लीकेंट्स रह गए क्योंकि टीजीटी पीजीटी में Bihar STET paper one, Bihar STET paper two चाहिए, तो उसके लिए वो एलिजिबल नहीं थे क्योंकि बिहार एस्टेट नहीं था। सबसे पहली बात तो ये। तो जो कैपिंग की गई थी वो एक लाख अड़तीस हज़ार की की गई थी, लेकिन पद जो है सिर्फ फिल हुए एक लाख बाईस हज़ार ही, है ना। तो कुछ सीट्स वेस्ट हो गई। साथ में जो दिव्यांगजन थे पाँच हज़ार सीट्स उनकी थी जिनको कोटा मिलना था पर नहीं मिला, एक ये बात हो गई। तीसरा पॉइंट ये है कि इसमें से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भी बहुत सारे स्टूडेंट्स बाहर हो गए। तो लगभग अगर हम टोटल माने सत्तर हज़ार इनकी खुद की वैकेंसी है, इकतीस हज़ार अपने सिक्स टू एट्थ की है, ठीक है, नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में अठारह अठारह हज़ार है, और बाकी जितने भी सीट्स हैं वो इधर से आ रही है लगभग पचास हज़ार के अराउंड। तो एक लाख बीस हज़ार आपकी सीट इस इस अटेम्प्ट में हो गई, ठीक है। अब ये तो बाद में ही पता चलेगा। अगर हम बात करें यहाँ पर जैसे अड़तीस हज़ार और पाँच हज़ार का मैंने आपको फंडामेंटल बता दिया। अब सब्जेक्ट्स की बात करें तो तैंतालीस सब्जेक्ट्स पे जो है एग्जाम कंडक्ट करवाए गए थे अड़तीस जिलों में। यहाँ पर दिसंबर में अगर हम देखें तो जिला is yet to find out, लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें सिक्स टू एट में एज सच कोई डिवीजन अभी तक नहीं आया है, पर फिर भी हमारे जो चेयर पर्सन है उन्होंने कोट किया था कि लैंग्वेज का आपका एक एक सब्जेक्ट माना जाएगा। साथ में जैसे सीटेट में सब्जेक्ट सब्जेक्ट स्पेसिफिकेशन आती है, वैसे ही मैथ, साइंस और सोशल साइंस में इसको डिस्ट्रीब्यूट कर लिया हमने। मोटा मोटी आपके चार सब्जेक्ट्स डिस्ट्रीब्यूशन ही बनेंगे, मैक्सिमम चांसेस यही कहते हैं। फिर हम बात करें नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ में, तो इसमें उनतीस और इसमें पंद्रह सब्जेक्ट्स बन रहे हैं। टोटल आपके अड़तालीस के अराउंड ऐसा कुछ सब्जेक्ट एस्टिमेशन है। अगर हम बात करें कैटेगरी की तो यहाँ पर एक सिक्स टू एट्थ कैटेगरी है, ठीक है, ये कैटेगरी नई आई है। इसमें बीएड डीएलएड कोई भी स्टूडेंट जो है मान्य रहेगा। इसमें अगर आपका कोर सब्जेक्ट नहीं है अपने ग्रेजुएशन में, पोस्ट ग्रेजुएशन में, तो भी अगर आपका इलेक्टिव सब्जेक्ट है तो भी आप इसमें मान्य रहोगे। तो नाइन टेंथ वाला स्टूडेंट, इलेवन ट्वेल्थ वाला स्टूडेंट दोनों इस पोस्ट के लिए तो है ही है। जो इसमें नहीं भी था प्राइमरी वाला वो भी इधर आ गया है, ठीक है, और नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ वाला भी आ गया। तो ये सबसे बड़ा फायदा है। इस बार प्राइमरी की कैटेगरी नहीं है, लेकिन उच्च प्राथमिक की ज़रूर एक कैटेगरी आई है जो पिछली बार थी प्राथमिक में, ठीक है।
एक ये फंडामेंटल हमारा क्लियर हो गया। अगर हम बात करें यहाँ पर अपने बिहार एस्टेट की, तो 2019 में जो बिहार एस्टेट हुआ था उसमें क्वालिफाई हुए थे टोटल चौबीस हज़ार पाँच सौ निन्यानवे स्टूडेंट्स, ऑलमोस्ट जो है साढ़े चौबीस हज़ार कह लो, चौबीस हज़ार छः सौ कह लो। इस बार जो हमारा बिहार एस्टेट का एग्जाम हुआ है उसमें मैक्सिमम स्टूडेंट्स 90% रिजल्ट आया और 3 लाख से भी ऊपर कैंडिडेट जो है क्वालिफाई हुए हैं, तो सबसे बड़ा गेम चेंजर होगा। देखो, बिहार शिक्षक भर्ती ने ना अपने पूरी एप्लीकेशन प्रोसेस में जो अगस्त में हुआ था ना, बहुत सारे चेंजेस लाए थे। सबसे पहला चेंज जो 150 नंबर का पेपर था उसको 120 किया गया। दूसरा चेंज, नेगेटिव मार्किंग को हटाया गया। क्यों? क्योंकि भर्तियां खाली जा रही थी, है ना, ये सबसे बड़ा कारण था। तीसरा, सीटेट अपीयरिंग को मान्य ठहरा दिया। चौथा, क्योंकि बिहार एस्टेट नहीं था ना, इस वजह से बहुत सारे चेंजेस आए, बहुत सारे कैंडिडेट्स बिहार एस्टेट की वजह से नहीं आ पाए थे। और एक और चेंज आया, अदर स्टेट्स वाले जो है मान्य कर दिए गए थे, जो इस बार भी होंगे। अब अब अगर हम बात करें इतने बड़े चेंज के, एक मेजर चेंज हुआ था एग्जाम से करीबन 4-5 दिन पहले। बिहार एस्टेट जिनका 2019 में क्वालिफाई हुआ था, अब उन they were also subjected to new changes, है ना, तो उनके जितने भी नए अपडेट्स के हिसाब से चेंजेस थे उनके लिए करेक्शन विंडो जो है ओपन की गई थी, ताकि नए चेंजेस के हिसाब से अपने वो फॉर्म में करेक्शन कर सकें। ये सब चेंज हुआ था क्योंकि भर्तियां खाली जा रही थी, बावजूद उसके 50,000 भर्ती खाली गई, क्योंकि 24,000 उस टाइम पे क्वालिफाइड थे, इस बार 3 लाख है, रेशियो जो है बहुत गुना बढ़ गया है, ठीक है। तो 90% इसका जवाब यही होगा कि नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स इस बार ज़्यादा है, ऐसे नहीं तो वैसे उसके नंबर ऑफ फैक्टर्स भी हमने बता दिए हैं। 10% हो सकता है कि आपके सीटेट अपीयरिंग को मान्य ठहराएं, वो भी तब होगा जब आप कॉन्टिन्यूसली बीपीएससी को मेल करें। आप ईमेल कर सकते हैं bpscpat-bih@nic.in पर, ठीक है। इसमें जो है आपको मेरा सपोर्ट मिलेगा, पूरी टीम का सपोर्ट मिलेगा कॉन्टिन्यूसली आपकी जो मेल्स है, क्योंकि हम भी चाहेंगे हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनका साल बर्बाद ना जाए, उनको भी मौका मिले, तो इस चीज़ में आप जो है मान्य हो जाएंगे, ठीक है। अब एप्लीकेशन फॉर्म अभी तक जो टेंटेटिव डेट्स हैं वो थर्ड नवंबर से इलेवेंथ ऑफ नवंबर है, एग्जामिनेशन डेट सेवेंथ से टेंथ ऑफ दिसंबर है। बिहार की अभी तक जो इच्छा शक्ति देखी गई है उस हिसाब से ज़्यादा बदलाव नहीं आएंगे, अगर आए भी तो, क्योंकि अपनी पेस पर और फास्टेस्ट पेस पर जो है इनके एग्जामिनेशंस कंडक्ट करवाए जा रहे हैं। तो हम इस पर रिलाई करेंगे कि हमारा जो साल भर का सिलेबस है वो हमें 2 महीने में ही कंप्लीट करना है। अगर आपको इसके अलावा कोई भी आ, अपने एग्जामिनेशन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर के प्रॉब्लम आती है, सिलेबस, प्रेपरेशन, आप मुझे इस ईमेल आईडी पर रीच आउट कर सकते हो। मैं आपको ये भी बता दूं, हमारे बिहार शिक्षक भर्ती की जो तैयारी है, साल भर की तैयारी को कैसे कवर करना है 2 महीने में, ये गाइडेंस आपको यहाँ 25 अक्टूबर से स्टार्ट हुए हुए बैचेस में मिलेगी। सिक्स टू ट्वेल्थ के हमारे बैचेस हैं, ठीक है। एनरोल करने के लिए आप कोड यूज़ कर सकते हैं वाई फोर फोर नाइन। फिलहाल जो है बिहार शिक्षक भर्ती महापैक पर चल रही है बम्पर सेल। वो सेल इसलिए ताकि स्टूडेंट जो है ना उनका साल वेस्ट ना जाए, दो महीने में तैयारी कर सकें, वो प्रॉपर गाइडेंस आपको मिलेगी। आप यहाँ पर कोड यूज़ कर सकते हैं वाई फोर फोर नाइन। अठारह सौ उनतालीस रुपये का आपका बैच है और ये आपका कोड है। नीचे दिए गए नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं, ठीक है। अपनी तैयारी बरकरार रखें। All the very best. Do let me know और कोई हेल्प चाहिए हो तो। थैंक यू। मैं मिलूंगी आपसे फिर अगली वीडियो में।